नमस्कार, स्वागत है आप सबका कंचन टीवी पर। यशपाल कंचन मेरा नाम है। जैसे कि आपको पता है, अभी कुछ दिन पहले हमने प्रदीप गर्ग है उनका एक इंटरव्यू आपको दिखाया था। उसमें एक आरोप लगाए गए थे बीजेपी के नेता पर। आरोप भी संगीन थे कि उन्होंने उनको किसी जेई के पक्ष में कहा कि आप फैसला कर लीजिए, उनका नाम बाहर निकाल दीजिए। वो आरोपों पर बात करने के लिए हम उन बीजेपी नेता के पास पहुँचे हैं। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है सुरेश कौशिक जी। स्वागत है आपका।
धन्यवाद जी।
सुरेश कौशिक जी, जैसे आपने वो वीडियो देखा है, उसमें आरोप लगाए जा रहे थे कि सुरेश कौशिक ने मुझे एक घर पे बुलाने बुला बुलाया और वहाँ पर कहा कि जेई हमारा अपना है, उस पर आप आरोप गलत लगा रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे इन आरोपों पर?
जैसे कि मैंने वीडियो देखी है, उस बेटे ने बिल्कुल सही कहा, मैंने बुलाया था, मैंने नहीं बुलाया उसको। मेरे पास नगर पालिका का चेयरमैन, वाइस चेयरमैन और प्रवीण एक पूर्व एमसी है और चार पांच लोग और जो मेरे परिचित हैं, वो लोग आए, अभी ऐसे ऐसे झूठी एप्लीकेशन दे रखी है, उन्होंने पैसे के लालच में झूठी एप्लीकेशन दे रखी है। मैंने कहा हमका तो अपना बच्चा है, कोई दिक्कत नहीं है, अपना जानकार है, झूठी दे दी होगी। तो उन्होंने बताया था भी किसी के कहने से दे रखी है उसने ऐसी एप्लीकेशन झूठी, और अपना बच्चा उसको समझा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। फिर मगर कभी इकट्ठे बैठ जाओ सारे चार आदमियों में बात हो जाएगी पंचायती रूप में। पंचायती रूप में जो बात होगी, जो निकल का होगी, तुम्हारा कसूर होगा तो वो सच्चा है, अगर उसका कसूर नहीं होगा तो वापिस ठा लेगा, अगर जेई दोषी नहीं है तो। तो वहाँ पंचायत हुई थी, वाइस प्रधान है अपने नगर पालिका के, उनके घर पे रोशन लाल, रोशन मित्तल जी, उनके घर पे सारे गए, मेरे को फोन करके बुला लिया।
रोशन लाल।
उन्होंने भी उसके पास फोन किया था, भाई आज हम सारे बैठे हैं, तू बता क्या दिक्कत है। तब मैंने भी फोन किया था उसको कि आजा बेटा, मेरा पहले से परिचित है बहुत सालों से, बेटा आजा यहाँ हम सारे बैठे हैं, या यूँ कह दे भी मैं नहीं आ रहा अभी मेरे पास समय नहीं है, या मैं बिजी हूँ बाद में आऊँगा। वो बोला नहीं चाचा मैं आ रहा हूँ। तो उसने ऐसे बोला, और धमकी देने का तो सवाल ही पैदा नहीं, वो साबित कर दो।
जी हाँ, मैं उसी बात पर आ रहा हूँ। उन्होंने खुद कहा वीडियो में कि मुझे धम धमकाया, धमकाने की लहजे में बात की है, अगर वो मेरे से लाड रखते तो मेरे साथ खड़े होते, ऐसा आरोप लगाया उन्होंने।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं, ना तो धमकाया, और वैसे उसने ज्यादा आदत नहीं है इंटू आंटू देने की, गलती से मुंह से निकल गया, वो अपना बच्चा है, ऐसी कोई बात नहीं है, धमकाया नहीं मैंने, धमकाने की जरूरत ही नहीं थी। वो तो खुद फोन,
उन्होंने उनके मुंह से निकल गया। लेकिन आप एक जेई के पक्ष में आप उनको कह रहे थे, तो वो जेई साहब आपके क्या कोई नॉन है, कैसे हैं, किस लिए आप उनके लिए वहां पर गए थे?
मैं जेई के कहने से नहीं गया था, ये सारे नगर पालिका के चेयरमैन है, वाइस चेयरमैन है, सारे मेरे मिलने वाले हैं।
जी भी इसी तरह जैसे आते रहते हैं रूटीन में, नगर पालिका का यहाँ पेट्रोल पंप पे खाता भी चलता है, तो मिलना हो जाता है। ये तो पंचायती तौर पे किसी के पक्ष में भी जाके सुन के
सामाजिक तौर पर आप गए थे, तो जब एक आपकी एक प्रतिष्ठा है, आप पर सीधे कोई आरोप लगाता है तो क्या कैसा आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
<laughs> बचपन है उसमें बच्चा है और कुछ नहीं कहना चाहता, बच्चा अपना कह दिया होगा उसे।
क्या उसको अब उसके खिलाफ कोई कार्रवाई करेंगे या उसको डांट पिलाएंगे, क्या करने वाले?
कुछ नहीं, लाड प्यार तो धमकाऊंगा उसने और कुछ नहीं करता।
फिर फिर उसने मीडिया के सामने कह देना कि सुरेश कौशिक जी बीजेपी के लीडर है, उन्होंने मुझे धमकी दी है।
लाड प्यार में करा धमकाऊंगा, कोई खास बात नहीं है। लाड प्यार में धमकाऊंगे, कोई ऐसी बात नहीं है। लाड प्यार का धमकाने का मतलब ये होता है उसको समझाना, ठीक है ना। हरियाणा में पंचायत बहुत बड़े बड़े फैसले करती है, तीन सौ तीन सौ दो के मर्डरों का भी फैसला होता है हरियाणा में।
कौशिक साहब, मेरा एक सीधा सा सवाल आपसे ये है, जो इल्जाम वो लगा रहे हैं, क्या उनमें रत्ती भर भी सच्चाई है? क्या आपको लगता है कि जो वो कह रहे हैं घालमेल हो रहा है नाले बनने में, क्या उसको आप सही मानते हैं?
देखो, मेरे को इस बारे में कोई जानकारी नहीं, मेरे को तो एक्चुअली पता भी नहीं, उसी दिन बताया था यही है नाला। हाँ, मामला क्या है, क्या गड़बड़ है, है कि नहीं, मेरे को कोई मालूम नहीं है। मैं तो एक पंचायती तौर पे चला गया था, अभी बैठेंगे और ऐसे ऐसे बात करेंगे।
जबकि उसको वो कहते हैं कि उनको धमकी मिल रही है, सामाजिक तौर पर वो अब अलग थलग पड़ते जा रहे हैं, तो क्या इस वक्त में आप उनका साथ देंगे?
नहीं, मैं साथ देने का तो मतलब ही नहीं, मेरा ही नाम मेरा बेटा झूठा लेने लग रहा। <laughs> साथ तो अगर गलत मान लीजिए साहब गलत है तो हम उसने भी धमका दे भाई तेरे खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी जब तू गलत कर रहा है। अगर जेई दोषी है तो हम उसके साथ खड़े होते, वो तो आया ही नहीं ना पंचायत में। पंचायत में आना तो पता चलता कौन दोषी है कौन नहीं है, ठीक गलत कौन है, तो ये बात है।
बहुत बहुत धन्यवाद मैं करना चाहूँगा कंचन टीवी से बात करने के लिए।
Thank you.
तो देखा आपने, सुरेश कौशिक जी बड़ी ही बेबाकी से बात कहते हैं कि उन्होंने भाईचारे में सिर्फ ये था कि बैठ के मैं बात करूं, क्या मसला है पंचायती तौर पर। जैसे हरियाणा में वो कहते हैं कि बड़ी बड़ी पंचायतें बैठ के सुलझा सुलझा ली जाते हैं बड़े बड़े मसले, तो ऐसे ही वो गए थे, उनका कोई और मकसद नहीं था, ना उनको धमकी देना चाहते थे। आरोप लगाए थे, आरोप की सच्चाई तक पहुंचना हमारा काम था और इसीलिए हम यहाँ पर पहुंचे। और भी अगर कभी हमें लगता है कि किसी भी विषय पर अधूरी जानकारी ना दी जाए, पूरा तथ्य आपके सामने पेश किया जाए, तो हम वहां पर पहुंचेंगे। तो बने रहिएगा कंचन टीवी के साथ। कैमरामैन सहयोगी प्रदीप हरियाणवी के साथ मैं यशपाल कंचन।